असलाम लेकुम चेप्टर नमबर फाइव एसेलूलर लाइव बेक्टिरियो फेज एंड जेनिटिक इंजिनिरिंग बेज नमबर 107 बेक्टिरियो फेज आर अबंड़ेटली प्रेजेंट ओन अर्थ ये तो हम जानते ही हैं कि बेक्टिरियो फेज नमी वाइरस बहुत जादा दाद में मौझूद होते हैं क्योंकि ये अपनी रेप्लिकेशन करते ही इतनी तेजी से हैं अब ये जो बेक्टिरियो फेज हैं एक प्रोसेस होता है ट्रांसडक्शन जिसके जरिये एक बेक्टिरियो का जैनेटिक मेटरियल दूसरे बेक्टिरियो में डाला जाता है थ्रू बेक्टिरियो फेज यानि बेक्टिरियो फेज को एक बेक्टिरिया पे यूज किया जाता है insert करवाय जाता और उसके बाद दूसरे बैक्टेरिया पर तो इस तरह एक बैक्टेरिया का genetic material दूसरे बैक्टेरिया में ट्रांसफर हो जाता और इस तरह से valuable product की तयारी के लिए genetic engineering में हम जो valuable bacteria होते हैं यानि beneficial bacteria होते हैं उनके genetic material में वो benefit या enzyme मौझूद होते हैं वो हम harmful bacteria के अंदर introduce करवा देते हैं जिसकी वज़े से जो harmful bacteria हैं वो भी beneficial bacteria में convert हो जाते हैं recently these phages are used to treat bacterial infections अब recently एक और experiment के जरिए ये क्या गया है कि इन phages को bacterial infections के लिए यानि bacterial infections को treat करने के लिए यूज किया जा रहा है कैसे यूज किया जा रहा है actually the genetically modified phages when inducted in the body they attack the pathogenic bacteria inside the body and destroy them by causing their genome as a weapons यानि इस सरह से कि ये तो हमें मालूमें कि bacteria phage एक ऐसा वाइरस है जो कि bacteria पर अटेक करता है तो अगर किसी person की body में bacteria का अटेक हुआ है तो वहाँ bacteria phage को introduce करवा दिया जाए तो bacteria phage जाकर उस bacteria को खतम कर देते हैं और उसका अब सवाल ये पैदा होता है तो क्या virus का कोई नुकसान body को होगा तो उसके लिए हमें अपने जहन में एक बात को रखना चाहिए कि keeping in view that they are host specific and do not harm the other microbes and cells of the body यानि जो virus के बारे में एक खास बात है कि या अपने host specific होता है यानि जो bacteria protect करने वाला virus है वो इंसान को या जानवर को या पौदे को कोई नुकसान नहीं बहुचाएगा सिर्फ और सिर्फ bacterial infections को ही खतम करेगा यानि कि bacteria को खतम करके phages are also used to present antigens which provide identification for the immune system to activate and destroy the pathogens that invades on our body यानि उसके इलावा यह जो phages है इनका एक ओर यूज यह होता है कि इनसे antigens तयार की जाती है यह इना as antigens use करवाया जाता है क्यूंकि इनके पास जो machinery होती है वो identification की सलाईयत रखती है और दूसरा bacteria को किल करने की pathogens को किल करने की सलाईयत रखती है इस तरह से bacteria phages को different pathogenic effect और bacterial infections को treat करने के लिए use किया जाता है